हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। स्टार्ट करते हैं वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, Hai Hak dance is associated with which state? Hai Hak dance जो है इसका संबंध किस राज्य से है? मणिपुर, असम, मेघालय या फिर त्रिपुरा? हई हक डांस की बात करें तो ये आपका त्रिपुरा स्टेट से रिलेटेड है, ठीक है। Dhama dance form is associated with which state? बताइए धमा डांस फॉर्म का संबंध किस राज्य से है? पीडीएफ के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। और ये आपका डांस फॉर्म रिलेटेड है हिमाचल प्रदेश से। Guru Kelucharan Mohapatra award is given in which state of India? बताइए गुरु केलुचरण मोहापात्रा अवार्ड जो है ये भारत के कौन से राज्य में दिया जाता है? देखिए गुरु केलुचरण मोहापात्रा जो है ये उड़ीसी डांस फॉर्म से रिलेटेड थे, तो आपको पता होगा कौन से राज्य में ये दिया जाएगा। Option number C obviously Orissa में, रिलेटेड है उड़ीसा स्टेट से। Radha Sridhar won the Sangeet Natak Akademi award in 2018 है। बताइए राधा श्रीधर जो है इन्होंने जीता संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड 2018 में कौन सी डांस में? भरतनाट्यम, उड़ीसी, मणिपुरी या फिर Kuchipudi? Option number A Bharatanatyam, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, Buri Buti Yulo festival is celebrated by Nyishi tribe in which state? बताइए बुरी बूट यूलो फेस्टिवल जो है यह आपका निशी ट्राइब के द्वारा जो है सेलिब्रेट किया जाता है किस राज्य में? हम्म, बुरी बूट फेस्टिवल है निशी ट्राइब के द्वारा कौन से राज्य में मनाया जाता है भाई? ये आपके अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, the famous festival Makar Sankranti is celebrated in the month of. बताइए मकर संक्रांति फेस्टिवल जो है ये एक मुख्य त्यौहार है हिंदूज का, ये कौन से महीने में मनाया जाता है? बताइए। ये भैया आपके हर साल जनवरी में मनाया जाता है। The first Indian newspaper that become available on internet was, Bharat का ऐसा पहला कौन सा न्यूज़पेपर था जो इंटरनेट पे अवेलेबल हुआ था? Hindustan, the Hindu, Times of India या फिर the Bengal Gazette? The Hindu was the first Indian newspaper that become available on internet. Okay, English newspaper है। India's first digital university is inaugurated in which state? Bharat का पहला डिजिटल यूनिवर्सिटी का उद्घाटन किस राज्य में हुआ?
केरला। अगला क्वेश्चन है, Limba Ram is associated with which sport? Limba Ram जो खिलाड़ी हैं इनका संबंध कौन से खेल से है? फुटबॉल, हॉकी, स्विमिंग या फिर आर्चरी? लिम्बा राम की बात करें, ये भैया आपके आर्चरी से रिलेटेड है, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, Rangaswamy cup is associated with which sport? बताइए रंगास्वामी कप का संबंध कौन से खेल से है? रंगास्वामी कप का संबंध है भाई हॉकी से। अगला क्वेश्चन है, where is the Bhimrao Ambedkar multipurpose stadium is situated? Bhimrao Ambedkar multipurpose stadium आपका किस जगह पे है? फैजाबाद, प्रयागराज, औरंगाबाद या फिर भुवनेश्वर? भीमराव अंबेडकर मल्टीपर्पज स्टेडियम आपका कहाँ है? Faizabad. Mithali Raj was famous Indian women's cricket cricketer, she belongs to which state? Mithali Raj famous Indian women's cricketer हैं, इनका संबंध किस राज्य से है? सिटी आया था एक बार, एक बार स्टेट आया है, तो जोधपुर सिटी है और राजस्थान स्टेट है। जो इम्पोर्टेंट प्लेयर्स हैं ना भाई, जैसे आपके नीरज चोपड़ा हो गए, मिथाली राज, मीराबाई चानू, है ना, इन सब जैसे फेमस प्लेयर्स हैं, उनका आप स्टेट ज़रूर याद रख लेना क्योंकि पूछ सकता है। Tania Sachdev is related to which sport? Tania Sachdev जो है इनका संबंध कौन सी खेल से है? चेस, बैडमिंटन, हॉकी या फिर बेसबॉल? तानिया सचदेव की बात करें ना तो ये आपके चेस से रिलेटेड है। The Rovers Cup is related to which sport? अभी हमने देखा रंगास्वामी कप जिसका संबंध था हॉकी से, अब आपको बताना है रॉवर्स कप का संबंध कौन सी खेल से है। रॉवर्स कप ये आपका भाई सॉरी फुटबॉल है ना, बैडमिंटन कर रहा हूँ मैं। अगला question, the first Khelo India University Games was hosted by which state in 2020? पहला खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स जो है ये 2020 में कौन से शहर में इसकी मेजबानी की गई थी? उड़ीसा में, ठीक है। Indian men's cricket team won the first ever match on foreign soil against, बताइए इंडियन मेंस क्रिकेट टीम ने अपना पहला विदेश में मैच कब जीता था? फॉरेन मतलब कि फॉरेन कंट्री में कोई भी अपना पहला मैच कौन सी टीम के अगेंस्ट जीता था? ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड या फिर वेस्ट इंडीज?
तो भैया अपना पहला मैच जो है फॉरेन सॉइल पे जीता था इंडिया ने, किसके खिलाफ? न्यूजीलैंड के खिलाफ, option number C. The maximum number of balls a bowler can bowl in ODI cricket matches. बताइए ओडीआई क्रिकेट मैच जो 50 ओवर का होता है, तो जैसे एक बॉलर है वो मैक्सिमम कितने ओवर्स तक कर सकता है? वो मैक्सिमम आपका 10 ओवर कर सकता है। टेन इंटू फाइव कर दो तो 50 हो गया। जैसे 20 ओवर का गेम है तो फोर इंटू फाइव कर दो, 20 हो गया, है ना। इस प्रकार से होता है 10 ओवर। अगला क्वेश्चन है, the number of white white square on a chess board is. देखिए चेस का जो गेम होता है तो इस तरीके का होता है चेस, है ना, इस तरीके का होता है चेस। तो इसमें कितने स्क्वायर होते हैं? आप सबने चेस तो खेला होगा और नहीं भी खेला होगा तो आपने देखा होगा कि इस टाइप के, अ, इस पे चेस खोला जाता है बोर्ड पे। तो कितने स्क्वायर पूछ रहा है आपसे होते हैं? देखिए 32 आपके वाइट स्क्वायर होते हैं और 32 आपके ब्लैक स्क्वायर होते हैं। तो क्वेश्चन आपसे वाइट पूछे, वाइट स्क्वायर या फिर ब्लैक स्क्वायर, तो आपके 32 होंगे। लेकिन अगर पूछ ले आपसे दोनों मिला के कितने होते हैं तो 64 होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है आपका, Helsinki is the capital of which country? Helsinki किस देश की राजधानी है? फिनलैंड, थाईलैंड, स्विट्जरलैंड या फिर मैक्सिको? तो भैया हेलसिंकी की बात करें तो हेलसिंकी जो है ये कैपिटल है फिनलैंड की। India won the 2011 ICC ODI World Cup final against which team? Bharat ने आईसीसी 2011 का वर्ल्ड कप जीता कौन सी टीम के खिलाफ? ऑस्ट्रेलिया, वेस्ट इंडीज, बांग्लादेश या फिर श्रीलंका? तो इंडिया ने किसके खिलाफ जीता था 2011 में? श्रीलंका के खिलाफ। ओके, अम, तो वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा और हमारे चैनल पर आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आपने अगर टेलीग्राम अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो भाई टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको पीडीएफ वगैरह इसके मिल जाएंगे।